हेलो दोस्तों, नमस्ते। इस वीडियो में बात करने वाले हैं राजस्थान एसआई भर्ती 2021 की अनुमानित कट ऑफ कितनी रह सकती है। सभी वर्गों की अलग अलग यहाँ पर कट ऑफ मैं आपको बताने वाला हूँ। साथ ही मैं बहुत सारे स्टूडेंट के सर्वे के बाद में ये कट ऑफ आपके लिए लेकर आया हूँ, क्योंकि कई सारे स्टूडेंट थे उन्होंने मुझे पर्सनली व्हाट्सएप पर भी अपने नंबर शेयर किए थे, साथ में कमेंट बॉक्स में भी अपने नंबर उन्होंने शेयर किए थे कि सर हमारे इतने नंबर बन रहे हैं। तो उनके आधार पर एक सटीक यहाँ पर जो है अनुमानित विश्लेषण के साथ में आपको कट ऑफ बताने जा रहा हूँ। तो वीडियो को पूरा देखना है, साथ में फाइनली कट ऑफ भी आपको बताऊंगा कि फाइनली सिलेक्शन आपका कितने नंबर पर हो जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हो जैसे ही एग्जाम संपन्न हुआ था आरपीएससी ने जो है पूरा यहाँ पर जो है डेटा शेयर कर दिया था कि कुल कितने विद्यार्थी जो है इस भर्ती के अंदर अपेयर हुए थे, यानी कितने विद्यार्थियों ने एग्जाम दिया था। तो देख सकते हो तीन लाख अस्सी हज़ार विद्यार्थियों ने यहाँ पर एग्जाम दिया था एसआई का। हालांकि पिछली बार से जो है विद्यार्थी ज़्यादा है, क्योंकि पिछली बार लगभग दो लाख नब्बे हज़ार स्टूडेंट ने ही यहाँ पर एग्जाम दिया था। तो दोस्तों इस बार वैकेंसी भी थोड़ी सी पिछली बार से ज़्यादा है। चलिए ये बात क्लियर हो चुकी है, क्योंकि कई सारे स्टूडेंट मुझे ये कमेंट कर रहे थे कि सर जो है इसके अंदर पाँच लाख विद्यार्थियों ने यहाँ पर जो है एग्जाम दिया है। तो यहाँ पर देख सकते हो ये आरपीएससी के द्वारा जारी किया हुआ डेटा है। इसके बाद दोस्तों बात कर लेते हैं कि फिजिकल के लिए कुल कितने विद्यार्थियों को यहाँ पर जो है कॉल होगा। तो देख सकते हो सत्रह हज़ार एक सौ अस्सी विद्यार्थियों को यहाँ पर फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा। अब सोच लो आप दोस्तों तीन लाख अस्सी हज़ार में से सत्रह हज़ार एक सौ अस्सी विद्यार्थी यहाँ पर बुलाए जाएंगे, तो लगभग कट ऑफ जो है कम ही यहाँ पर रहने वाली है। इसके बाद दोस्तों बात की जाए फिजिकल पास कितने स्टूडेंट यहाँ पर करेंगे, तो लगभग नौ हज़ार। अब इतना गैप क्यों आएगा, क्योंकि दोस्तों आप सभी को पता है कई स्टूडेंट बड़े एग्जाम्स की तैयारी करते हैं और जो है एसआई का एग्जाम भी देते हैं, हालांकि उनका क्वालिफाई हो जाता है लेकिन वो फिजिकल की तैयारी नहीं कर पाते हैं और वो जो है डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं। तो इस वजह से जो है इसमें फिजिकल के अंदर फिफ्टी परसेंट ही स्टूडेंट जो है पास हो पाएंगे। और आपको पता है फिजिकल में भी तीन इवेंट है, तो थोड़ा इसका फिजिकल भी दोस्तों थोड़ा सा टफ पड़ता है, क्योंकि उसमें वन चांस ही आपको दिया जाता है। जैसे लॉन्ग जंप के अंदर आपको एक ही बार मौका मिलेगा, चिनअप के अंदर भी आपको एक ही बार यहाँ पर मौका मिलेगा। तो इस वजह से जिनका फिजिकल अच्छा है वो यहाँ पर आगे जो है अच्छा स्कोर कर सकते हैं। तो इसके बाद में दोस्तों बात की जाए यहाँ पर इंटरव्यू कॉल, यानी फिजिकल के बाद में फिर से आपकी कट ऑफ बनेगी, उसमें आपके पेपर के मार्क्स और फिजिकल के मार्क्स ऐड होंगे। उसके बाद आपको इंटरव्यू कॉल होगा लगभग चार हज़ार स्टूडेंट का, क्योंकि पिछली बार दो हज़ार से अधिक स्टूडेंट का इंटरव्यू कॉल हुआ था, तो इस बार चार हज़ार, क्योंकि दोस्तों वैकेंसी डबल है इसलिए आप मान सकते हो, ठीक है ना। चलिए अब देख लेते हैं कि कट ऑफ कितनी रहने वाली है। तो देख सकते हो पिछली बार दो हज़ार सोलह के अंदर जो कट ऑफ रही थी यहाँ पर वो आपके सामने है, तो उसी के अकॉर्डिंग इस बार मैं आपको कट ऑफ यहाँ पर बताने वाला हूँ। इसमें देख सकते हो दोस्तों जनरल, ओबीसी, एमबीसी और जनरल टीएसपी की जो कट ऑफ है लगभग सेम रही थी यहाँ पर। तो मान के चलें दोस्तों इस बार भी जो कट ऑफ है वो इनके आसपास ही रहने वाली है। अब दोस्तों मैं बात करने वाला हूँ यहाँ पर जनरल कैटेगरी की। जनरल के अंदर दोस्तों जिस विद्यार्थी के लगभग दोस्तों दो सौ पंद्रह प्लस मार्क्स बन रहे हैं दोनों पेपर के मिला के, वो फिजिकल की तैयारी शुरू कर सकता है दोस्तों, बिल्कुल। और यही मार्क्स दोस्तों आप मान के चल सकते हो ओबीसी में एक दो नंबर आप कम कर सकते हो, क्योंकि ज़्यादा फर्क नहीं रहता है। हालांकि ईडब्ल्यूएस की जो कट ऑफ है दोस्तों यहाँ पर वो यहाँ पर कम जाने वाली है। ईडब्ल्यूएस की जो कट ऑफ है आप मान के चल सकते हो दो सौ पाँच।
या दस के आसपास रहने वाली है, ठीक है। बाकी जो कैटेगरी है जिसमें एस सी, एस टी और एस टी, टी एस पी, इनकी कट ऑफ पासिंग मार्क्स पे निर्धारित रहेगी। यानी जिन स्टूडेंट के लगभग दोनों पेपर क्वालिफाई हो गए हैं और एग्रीगेट मिला के फोर्टी परसेंट आ गए हैं तो वो फिजिकल में अपेयर हो सकते हैं। बाकी यहाँ पर देख सकते हो फीमेल के लिए, तो यानी जो भी फीमेल उम्मीदवार है उन सबको फिजिकल करना चाहिए मेरे अकॉर्डिंग, क्योंकि दोस्तों फीमेल जो है इसके अंदर कम अपेयर हुई है तो वैसे भी कट ऑफ यहाँ पर कम रहने वाली है, ठीक है ना। और यही जो है एक्स सर्विसमैन तो बिल्कुल यहाँ पर जो है जिनके पासिंग मार्क्स आ गए हैं वो तैयारी में लग जाने चाहिए। तो ये दोस्तों मैंने आपको बिल्कुल सटीक डेटा बताया है और आप मान सकते हो यहाँ पर कि सत्रह हज़ार जो है यहाँ पर लगभग सत्रह हज़ार एक सौ अस्सी विद्यार्थियों को यहाँ पर पास किया जाएगा तीन लाख अस्सी हज़ार में से। तो कोई ज़्यादा यहाँ पर ये नहीं है कि लगभग अगर पूरे स्टूडेंट यहाँ पर एग्जाम देते लगभग सात लाख मान के चलो तो थोड़ी सी कट ऑफ ज़्यादा जा सकती थी, लेकिन कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। और क्योंकि दोस्तों पेपर का लेवल भी थोड़ा सा यहाँ पर अच्छे लेवल का पेपर था इस बार पिछली बार की भांति। और बात की जाए दोस्तों यहाँ पर तो वैकेंसी भी ज़्यादा है, आप देख सकते हो पिछली बार लगभग पाँच सौ तीस वैकेंसी थी, तो इस बार आप मान के चल सकते हो यहाँ पर लगभग तीन सौ से ज़्यादा वैकेंसी और इसमें बढ़ाई गई है। तो इस वजह से ये सारे कारण जो है कट ऑफ को यहाँ पर प्रभावित करेंगे और उसी वजह से जो आपकी कट ऑफ है यहाँ पर कम रहने वाली है। अब दोस्तों एक बार आगे देख लेते हैं कि जो है रिटन एग्जाम के बाद जो आपका फिजिकल होगा उसकी कट ऑफ कितनी रहने वाली है। यहाँ पर मेल और फीमेल की कट ऑफ अलग अलग रहेगी क्योंकि इवेंट भी अलग अलग है फिजिकल के और उसके अकॉर्डिंग ही मैंने यहाँ पर आपके लिए कट ऑफ बनाई है। तो जनरल कैंडिडेट की अगर बात की जाए पुरुष उम्मीदवार की, तो देख सकते हो तीन सौ से तीन सौ बीस नंबर अगर आपके हो जाएंगे पूरे मिला के पेपर और फिजिकल के, तब आप आगे क्वालिफाई हो जाओगे इंटरव्यू के लिए। तो आप देख सकते हो यहाँ पर बिल्कुल मैंने सौ नंबर यहाँ पर ऐड किए हैं, ठीक है ना। तो अब हो सकता है किसी स्टूडेंट के पेपर के अंदर जो है अच्छे नंबर हैं और फिजिकल के अंदर कम आए तो भी वो कॉम्बिनेशन यहाँ पर कर सकता है। और कई स्टूडेंट ऐसे हैं जिनके जो है फिजिकल में सौ नंबर आएंगे पूरे कंप्लीट, लेकिन पेपर में कम है तो भी यहाँ पर वो क्वालिफाई करेगा। तो ये जो है दोस्तों यहाँ पर ये बहुत बड़ा यहाँ पर जो है परिवर्तन लाएगा आगे की मेरिट के अंदर, क्योंकि दोस्तों पिछली बार ऐसा ही हुआ था, कई सारे स्टूडेंट थे जिनके लगभग दोस्तों पेपर के अंदर बहुत अच्छे नंबर थे लेकिन फिजिकल पास नहीं कर पाए थे। कई सारे स्टूडेंट ऐसे थे जिनके लगभग दोस्तों पेपर के अंदर दो सौ तीस नंबर थे और सौ नंबर लाकर वो जो है फिजिकल की जो कट ऑफ है और पेपर की कट ऑफ को ऐड करके वो आगे क्वालिफाई हो गए थे और उनका सिलेक्शन भी हो गया था, क्योंकि तीस नंबर जो है इंटरव्यू में लेके आए थे तो तीन सौ, दो सौ साठ पे यहाँ पर जो है एस सी, एस टी और ओ बी सी का लगभग जो है यहाँ पर अंतिम जो चरण था वहाँ तक यहाँ पर कट ऑफ संभावित गई थी दोस्तों पिछली बार। तो इस वजह से दोस्तों किसी को घबराना नहीं है कि मेरे पेपर में अभी दो सौ नंबर आए हैं या मेरे दो सौ दस नंबर हैं तो मेरा आगे नहीं हो सकता है। क्यों नहीं हो सकता भाई? ज़रूरी थोड़ी है कि अगर मान लो आपके दो सौ दस नंबर है और आप सौ नंबर पूरे फिजिकल में लेकर आते हो तो तीन सौ से ज़्यादा हो गए आपके। पिछली बार फिजिकल की मिला के कट ऑफ गई थी तीन सौ सात नंबर, अब आप सोच लो तीन सौ सात नंबर गई थी लगभग पाँच सौ में से, ठीक है ना। तो इस वजह से ये सारे कारण प्रभावित करेंगे। और इधर आप महिला की देख सकते हो दो सौ पैंतालीस, ठीक है ना, दो सौ पैंतालीस, पाँच सौ की, पाँच सौ में से बता रहा हूँ ये कट ऑफ मैं आपको। इसी प्रकार आप देख सकते हो सभी कैटेगरी की यहाँ पर जो है अलग अलग मैंने कट ऑफ बता रखी है, तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो या यहाँ से आप आसानी से देख सकते हो अपनी अपनी कैटेगरी में। तो ये यहाँ पर मैंने पूरा डेटा आपको बता दिया है। और दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक महत्वपूर्ण जानकारी आपको देना चाहता हूँ। अगर आप भी कर रहे हो राजस्थान आरएस एग्जाम की तैयारी तो विजेता नाम से फ्री स्कॉलरशिप टेस्ट आपके लिए यहाँ पर अनअकैडमी पर शुरू किया जा रहा है। तो आप देख सकते हो दोस्तों इसमें एवरी संडे फोर पी एम पर आपको जो है यहाँ पर टेस्ट मिलने वाला है, अलग अलग जो है सब्जेक्ट वाइज, जिसमें टाइम भी आपको यहाँ पर दे रखा है डेट के साथ में। और अगर आपकी फर्स्ट रैंक आती है तो सौ परसेंट आपको स्कॉलरशिप मिलने वाली है यहाँ पर दोस्तों। और अगर आपकी रैंक आती है दोस्तों यहाँ पर सेकंड रैंक तो पचास परसेंट और चार से पच्चीस के बीच में आपकी अगर रैंक आती है तो पच्चीस परसेंट आपको यहाँ पर प्लस सब्सक्रिप्शन मिलने वाला है। तो अभी अनअकैडमी ऐप डाउनलोड कीजिए और दोस्तों टेस्ट सीरीज वहाँ पर दीजिएगा। अगर आप सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो वहाँ पर तो मेरे कोड का यूज कर सकते हो Study with Mk70 का, ताकि टेन परसेंट आपको डिस्काउंट मिल सके। क्योंकि दोस्तों इंडिया के टॉप एजुकेटर द्वारा आपको वहाँ पर सीखने का मौका मिलेगा और आपकी तैयारी भी वहाँ पर बहुत अच्छी हो जाएगी। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, अभी जाकर आप अपनी तैयारी को जारी रखें। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर आपको पूरा जो है यहाँ पर डेटा बता दिया है। और कई स्टूडेंट करेंगे सर पिछली बार टॉपर का स्कोर क्या रहा था, तो वो भी आप एक बार यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों। जो पिछली बार टॉपर का स्कोर रहा था वो उनके हिंदी में 183 थे और जीके और जीएस में 144, इसके अलावा साक्षात्कार के अंदर नाइन ट्वेंटी नाइन नंबर आए थे, तो कुल मिला के तीन सौ छप्पन नंबर थे। अब आप सोच सकते हो दोस्तों कई स्टूडेंट के जो है लगभग अभी भी अच्छे नंबर बन रहे हैं, तो वो घबराए नहीं, ठीक है ना। पिछली बार ये टॉपर का स्कोर है 530 वैकेंसी के अंदर, ठीक है ना। तो इस बार हालांकि आपको पता है वैकेंसी बहुत ज़्यादा है तो कट ऑफ बहुत कम रहने वाली है, ठीक है। तो फाइनली सिलेक्शन भी आपका हो जाएगा, घबराना नहीं है, जिनके कम नंबर है वो भी। और विशेष तौर से गर्ल्स, एक्स सर्विसमैन और बाकी S C S T category से जो बिलोंग करते हैं वो बिल्कुल बिना सोचे समझे फिजिकल की तैयारी शुरू कर सकते हैं। क्योंकि दोस्तों कई स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो हवा में बातें करते हैं एग्जाम सेंटर से बाहर आने के बाद कि मेरे इतने नंबर बन रहे हैं, तीन सौ बन रहे हैं, दो सौ सत्तर बन रहे हैं। आपने देखा होगा राजस्थान कांस्टेबल का क्या हाल था, स्टूडेंट कह रहे थे कि मेरे इतने नंबर बन रहे हैं, लेकिन दोस्तों जब रिजल्ट आया था तो सच्चाई कुछ और ही थी और कई जगह से फोर्टी एट पे, फिफ्टी टू पे, इन नंबरों पे सिलेक्शन हो गया था स्टूडेंट का, ठीक है ना। तो मैंने एक कट ऑफ बता दी है और लगभग जल्द ही नया वीडियो आपके लिए लेकर आऊँगा जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि किस प्रकार से आपको फिजिकल करना है और कब तक जो आपका रिजल्ट आ जाएगा, आंसर की वगैरह, क्या आपको बोनस अंक मिलेंगे, ये सारा जानकारी। तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बिल्कुल हमारी तरफ से आपको शुभकामनाएं, अच्छे नंबर आपके आए हैं और बिल्कुल आप तैयारी शुरू कर दीजिएगा, ठीक है दोस्तों। तो सभी को धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।